हेलो फ्रेंट्स आजकी इस वीडियो में आप लोग के साथ कॉर्ण से बनी हुई सैलेड की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ आई होप आप लोग को पसंद आएगी फ्रेंट्स इस रेसिपी को अमेरिकन कॉर्ण सैलेड भी कहते हैं और ये बहुत टेस्टी होता है खाने में तो फ्रेंट्स आईए देखे इसे कैसे बनाते हैं सबसे पहले हमें कॉर्ण को बॉइल कर लेना है तो यहाँ पे मैंने हाफ कॉप गॉर्ण लिया है जिसे की मैंने पानी में डाल दिया है और इसे थोरी-थोरी देर पर इस तरह से मूव करते रहेंगे और यह बहुत जल्दी हलके हो जाते हैं पानी के ऊपर फ्रेंट्स ये देखिए और कॉर्ण को पकने में तीन से चार मिनट लगते हैं और बहुत जल्दी एक उबाल में ही पक जाते हैं तो आप यहां देख रहे हैं काफी सारे कॉर्ण पानी के ऊपर फ्लोट कर रहे हैं तो इसके बाद बीच बीच में इस तरह से चलाते रहेंगे ताकि जो नीच कि कि पैसे बॉल में ट्रांस्फर कर ले हूं कि देखिए तो अब मैं ही हाब मिकशिंग बॉल मे कुछ कटी वी सब्सटा डाल रहे हैं जैसे कि हाबैंने लिया है और छपेरा हरी मेर्च बारी कटा हुआ घाजर बारी कटा हुआ शिबला मिर्च प्यास और निंस अज़ीत मैंने यहां पर काला नमक लिया है आप चाहे तो कोईसा भी नमक यूज़ कर सकते प्लेन वाला भी और इसको चटपटा बनाने के लिए मैंने इसमें आधा नीम्बू निचोड़ा है और जिसे की बहुत टेस्टी हो जाता है इन सबी समगरियों को फिर आपस में मिक्स कर लें और फ्रेंड्स यह बहुत ही क्रंची होता है खाने में और हर बाइट में इसका बहुत ही चटपटा टेस्ट आता है आप इसे ज़रूर बना के ट्राइक करें बहुत ही टेस्टी होता है खाने में तो फ्रेंड्स अगर आपको यह अमेरिकन कॉण सैलेड की रेसेपी पसंद आती है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें मेरे चैनल पर नए है तो इसे सब्सक्राइब कर दें तो फ्रेंड्स मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में तिल देन बबाए